हमारी बात सुनी गई, पचास साल बाद ये हुआ है भाईयों बेनों, आपको गर्म होता है कि नहीं होता है, आपको आनन्द होता है कि नहीं होता है, आपको अजिमी अभिमान होता है कि नहीं होता है, साथियों इन पचास सालों में जादातर समाए देश में कौंग्रेस और उसके ही सयोगी दलो की सरकार रही है क्यों वो भारत की बुलंदावाच दुनिया के ऐसे मन्चों पर नहीं रख पाए क्या इसका जवाम उन्होंने देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए भाईयों बेवनों मैं आपको पताना चाहता हूँ अभी हाली में अभी हाल में साउदी अरब ने वहां के crown prince बारत आये थे तो उनके सम्मान में भोजन था तो भोजन पे हम बाते कर रहे थे बातों बातों में मैंने उन्हें कहा कि देश ये हिंदुस्तान में तेज गती से आर्थिक विकास हो रहा है हमारा मद्यम्बर का दाइरा बढ़ता जला जा रहा है लोग गरीबी से बाहर आ रहे हैं तो उनके मन में भी नहीं नहीं इच्छाए जगती है तो उन्हें मुझे पुज़ा क्या मैंने के हमारे मुसल्मान भाई अब बड़ी मात्रा में हज के लिए जाना चाहते है लेकिन आपका कोटा कम पढ़ रहा है तो नहीं का मोधी जी बताईए मैं क्या करू मैंने का भारत का कोटा बढ़ा दीजिए और आपको खुसी होगी दो लाग कर दिया दो लाग दुनिया में किसी भी देश का कोटा नहीं बढ़ा हमारे देश के मुसल्मान हज यात्रा कर सके इसलिए कोटा बढ़ गया ये भारत की आवाज सुनी जा रही है इतना ही नहीं मैंने दूसरी बात कही मैंने क्राउन पिंसे कहा कि भारत के नौजवान साओधिय अरभिया में रोजी रोटी कमाने आते हैं मद्दूरी करते हैं काम करते हैं जाधातर हमारे गरीब परिवारों से होते हैं भले भोले लोग होते हैं मेहनत करते हैं जाधातर मेरे मुसल्मान परिवारों से होते हैं अब उनसे कुछ छोटी मोटी गलतिया हो जाती है उनको वहां के कानून का पालन नहीं कि पता होता है और बेचारे जेल चले जाते है और सालों तक जेल में रहते है मैंने कहा मुझे आपकी मदद चाहिए उन्होंने क्या क्या चाहिए मैंने कहा जल्दी से उनका केस चले और उनको जेल से रिहाई कर दिया जाएं उन्होंने का मोदी जी आपने कहा है न मैं आज आपको शाम तक जबाब दे दूँगा आप हैरान हो जाएंगे साउदी अरभिया के क्राउन प्रिंस शाम को रास्पती भवंद में जब हम डिनर पर बैठे थे तो उन्होंने कहा मोदी जी तो कुछ मिठा खालो मैंने कहा किस बात का बोले साउदी की जेल में बारत के जो आठ सो पचास लोग थे उनको छोड़ने का मैंने फैंसला कर लिया ये होता है दुनिया के साथ नाता भाई मैं इन फैंसलों के लिए साउदी अरफ को क्राउन पिंस को रदैपुर्वक धन्यवाद देता हूँ भाई यो बैन साथ्यों ये विदेश में बारत के बत्ते प्रधाव दूसरे देशों के साथ मजबुत होते हमारे रिस्तों का एक और उदारण है लेकिन ये इसका भी उदारण है कि पहले कॉंग्रेस और उसके साथ्यों ने किस तरह से देश चलाया है बोट ले करके भूल जाने वाले ऐसे लोगों को अब भली बाती देश पहचान गया है पहचान गये हो कि नहीं हो अपने स्वार्थ के लिए अपने परिवार के लिए राजनिती करने वालों के पास मोदी को गाली देते रहने के सिवाए और कोई काम नहीं बचा है मेरे प्यारे भिहार के भाईयो बेनो और मेरे देश के भाईयो बेनो आप चीजों को बारी किसे देखिए चीजों को समझने का प्रयास कीजिए क्या चल रहा है आजकर साथियों बे कहते हैं कि आओ मिलकर मोदी को खत्म करें बे कहते हैं आओ मिलकर के मोदी को खत्म करें और मोदी कहता है आओ हम सब एक होकर आतंग बाद को खत्म करें आप मुझे बसाइए आतंगवाद को खत्प करने के लिए एक होना चाहिए आतंगवाद को खत्प करना प्रास्पिक्ता होनी चाहिए लेकिन उनकी प्रास्पिक्ता है मोदी को खतम करो मेरी प्रात्पिक्ता है आतंगवाद खतम करो वे कहते हैं कि आओ मिलकर के मोधी को खत्म करो मैं कहता हूँ आओ मिलकर गरीबी का मुकाबला करे देश को गरीबी से मुक्त करे वे कहते हैं कि आओ मिलकर मोधी को खत्म करे मैं कहता हूँ आओ हम सब एक होकर ब्रस्टा चार और काले दन को सबाब्त करे वे कहते हैं कि आओ मिलकर मोधी को खत्म करे मैं कहता हूँ कि आओ हम सम मिलकर देश के नवजवानों के लिए नए अवसर बनाए उनके सपने पूरे करे इसके लिए काम करे वे कहते हैं कि आओ मिलकर मोधी को खत्प करे मैं कहता हूँ आओ सम मिलकर के देश में कूपोशन को खत्प करे गंदगी को खत्प करे मेरे प्यारे भाईयों बेनों नियत नियत का फर्क है साथियों अपने देश को विश्व में नई उचाई पर पहुँचाने के लिए मैं दिनराज एक कर रहा हूँ नए रास्ते बना रहा हूँ और मुझे ही रास्ते से हटा देने के लिए काम कर रहे हैं साजी जरत रहे हैं जूठ बोल रहे हैं लेकिन भाई और बहनों बिहार के लोग देश के लोग इतने जागरुक है के इनकी सारी बाते एक के बाद एक देश के सामरे अब आ चुकी है देश के लोग मन बना चुके हैं के इन्हें एक बार फिर सजा देंगे उनकी गल्तियों का एसास कराएंगे ये अपनी राजलिति करते रहे हम देश के विकास के लक्ष को लेकर निरंतर आगे बढ़ेंगे इसी विश्वास के साथ फिर से इतनी बड़ी तादाद में आ करके हम सब को जो आशिरवाद दिये मैं रजय पुर्वक आपका अभिननन करता हूँ आपका धन्यवाद करता हूँ मेरे साथ दोनों मुठी बंद करके पूरी ताकत से बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की करत करते बारत माता की भारत माता की